ब्रेकप के बाद ऊस्सान को वापिस पाने के लिए कोसिस करनी चाहिए या उस इसान को भूल जाना चाहिए देखो मैं आपको वह बता सकता हूं कि कोई चीज आपको कैसे कर नहीं है लेकिन ये डिसाइड तो आपको करना पड़ेगा आपको करना क्या है एक चूल में आप चाहते हो क्या हो जब ब्रेकप होता है तो हमने पेंट फिल होता है महुत बुरा लगता है और हमें ज़्यादा तो उससे सारी प्रोब्में रहें आ एक जटके में स्कोल हो जाये está यह सच भी हो सकता है किवह वापिस आ जाए सारी प्रोब्म भी पर खतम लेकिन इससे पहले में यह सोच ना चाहें कि भाई ऐसा तो नहीं है ना कि अभी के लिए problem तो खतम हो जाया लेकिन life में इस person को वापिस लाने से और problem हमेसा के लिए create होती रहे और relationship में ऐसे ही आप बार हाट हो रहे हो और वो होते ही जाओगे तो उस व्यक्ति को वापिस लाना आपके लिए कभी भी सही नहीं हो सकता हां पर कुछ misunderstanding हुई है कुछ छोड़ी मोरी ऐसी चीज़े हुई कि break up हो गया और ओ इंसान और आप दोनों का relation बहुत ज़ाद आपके लिए माइने रखता है तो definitely आपको उनको वापस पाने की कोसिस करनी चाहिए पर यह तही कैसे होगा कि आपके लिए उस इंसान को वापस पाना जरूरी है भी कि या उस इंसान को भोल जाना ही बेतर है जानेंगे इस वीडियो में सबसे पहरी चीज आपको न एक काम करना है आराम से बैठिए दो अलग-अलग पेज ले लेग जिए उस इंसान के बारे में एक पेज में सिप अच्छी चीजे लिखना आए आपको जो भी आपको अपने हिसाब से लगते है इसको practically आपको करना होगा तब ना बेटर लिया आपको समझ भाए हाराम से बेठिए सोचिए कि उस इंसान में किया अच्छी चीजे है और उनको लिखत और थे जाहे हैं कि और अभ आपको लगता है कि उसके सही से ऑजी से बढ 기다्याली चीजों के बारे में में आप जानते अपके मन में आपने लिख दिया है तो नों को सामने रखो और देखो लेक्त किस सीज़ में जादा वजन है उनकी अच्छाय को था या उनकी ऐसी चीजे जो आपको नहीं प्रसन है जो चीजे नेगेटिव हैं जो चीजे उस परसन में माइनस पॉिंट दिखाती है देखो यह चीज तो है कि कोई भी इंसान परफेक नहीं होगा उसमें अच्छी बाते भी होगी और डेफिनिटली बुरी बाते भी होगी लेक पर ऐसा है कि गलतिया ये गलतिया है अच्छी बात तो सुझ दो है तो वह पर्शन के लिए आपके इतने इफट नहीं बनते एक बात से हम यह डिसाइड नहीं करने वाले और फिर जीजिए जिसके बारे में आपको सोचना चाहिए जिसे कि आप उसकी गलती को उसलिए तो परणाम से बेटकर सूच ला जो अभे कुछ हुआ या जो चीज भी है उसने कुछ गलत किया है है तो हम अप करने के लिए रही हो साइड़ आप माप कर पा रहे हो लेकिन क्या उस इंसान को अगर आप प्यार नहीं करते या कोई और परसन होता है तब इस गलती को आप माप करवाते तो आप और लोगों की यानि कि अपने फ्रेंज की या और जो रिलेशन है उस रिलेशन में इस गलती को एकसेप नहीं करते तो इस परसन की गलती को आपको तो यह चीज थोड़ी सी सोच नहीं जाए कि इतनी बड़ी प्रोब्लेम जस्ट इसलिए तो माफ नहीं हो रही ना कि मैं इसको बहुत प्यार करें आज अगर आप माफ कर भी दोगे याद रखना यह गलती रिपीट होगी डेफिनेटली आप उनकी गलती को माफ करके उनको ए यह द्याद और उसनिया सानली से माफ कर दिया तो अब को इंसन क्या कर लेगा दिए यदि थोड़ा स다면 कि इंसान की लिए आपकेशद बने हो इस बुद्स सीपका क्या मतलब है उनकी लिए आप और आपके साथ मना क्या माइने रखता है डिपीनिटलीलिए आप जो भी दो तो उनका कही ना कहीं ये मतलब बनता है कि आपके लिए वो इनसान और उनके साथ बनाए ये रिलेस्ट बहुत ज़्यादा इंप्रॉटन है पर उसके लिए क्या है? समझो, ऐसा तो नहीं होना चाहे ना कि चीजे एक तरफी हो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना कि लेसंसिप में कोई बेलेस ही ना हो, हाँ हो सकता है कि अभी कुछ वेसार ये कर रहा हो, अभी सिच्वेशन सही ना हो, पर मैं और और लेसं के बारे में बात करा हूं, कि जितना आपने उस इंसान को समझा है, जितना उस इंसान को आपने कि रियल में आप उनके लिए कुछ माहिने रखते हैं यह चीज आपके लिए ज्यादा चीजों को क्लियर करेगी कि अब उनका वेट करना चाहे यह उनको पूल जाना चाहे चोती चीज आराम से बेट के लिए सोचे कि क्या रियल में वो एक ऐसा परसन है जो आपके एफट को डिजर हो करता है यह जो भी चीज़े होगी उसके बाद आप जो भी उनको मनाने के लिए समझाने के लिए वापिस लाने के लिए जो वेट करोगे खुद को बदलोगे अप आपका प्यार साइथ उस इंसान के लिए कुछ और ही था उतना तो डिजर नहीं करता था तो थोड़ा सा देख लीजिए कि रियल में वो वाकवे में आपको लगता है कि बहुत बड़िया इनसान है तो आपके एफट को डिजर होता है और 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 उलको इंसान सही नहीं पांच में चीज़ जो बहुत ज़दा मायने रखते हैं कि अब तक इस लिस्ते में क्या हुआ जब हम बात करें इस लिस्टे में कि उस इनसान का वैट करना चाहे उनको वापिस लाना चाहे या भूल जाना चाहे तब आपको डेफिनिटल ये बात सोचनी जाए कि अब तक इस क्या हुआ कि से आपकी लाइफ में कुछ अच्छी चीज़ा आई या इस लेसं सिप से आपको जस्त दुखी मिला पेहनी मिला इस लेसंसिप में आने के बात आप हाठी हुआ हो रहे हो तो जस इस टाइं की बात नहीं कर ओए लेकिन ओर-ओर रिलेस्ट के बारे में सोचो च अगर छे मेने से उपर का रिलेस्टन है, एक साल से उपर का रिलेस्टन है, तो आपको बहुत किलियर लिस समझ में आएगा कि overall इस रिलेस्टन सिप से कैसी चीजे आपकी लाइफ में हो रही है, तो इसके चांसे बहुत ज्यादा रहता है, कि फले उतनी ही नहीं हो, लेकिन प्रभाव आपकी लाइफ में अच्छा रहेगा, पस रिलेस्टन के कारण आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा पे नहीं मिला है आपको तो पोसिबिलीटी है कि आगे ये रिलेस्टन भी आपको खुशी नहीं दे पाएगा, दोस्तों मैं उमीद करता हूं कि आपको